नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह यूपी स्पेशल सीरीज का चौथा वीडियो है। अब तक तीन वीडियो आ चुकी है और उसका जो लिंक है इसी वीडियो को मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है, वह भी वीडियो आप देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, UPSC R O R O B O Allahabad high court R O R O सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग देखते हैं आज का पहला प्रश्न। जनगणना 2011 के अनुसार uttar pradesh के किस जिले का न्यूनतम लिंगानुपात है? गौतम बुद्ध नगर, जौनपुर, आजमगढ़ या बागपत? जनगणना 2011 के अनुसार uttar pradesh के गौतम बुद्ध नगर का जो लिंगानुपात है वह सभी जिलों में न्यूनतम है और यहाँ पर लिंगानुपात आपका आठ सौ इक्यावन जो है यहाँ का लिंगानुपात है। इसके पश्चात हमीरपुर, बागपत का भी काफ़ी ख़राब है। बात करते हैं अगर ये आपका न्यूनतम है और उच्चतम जो लिंगानुपात है वो आपका जौनपुर का है। जौनपुर का सबसे अधिक जो लिंगानुपात uttar pradesh में है वो आपका जौनपुर का है। दूसरे स्थान पर आपका आजमगढ़ आता है। इसमें इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बहराइच, झांसी, लखनऊ या वाराणसी? तो भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान ये स्थित है आपके झांसी में स्थित है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। uttar pradesh किसान सभा का गठन कब हुआ था? 1915, 1916, 1918 या 1920? uttar pradesh किसान सभा का जो गठन किया गया था वह वर्ष 1918 में इसका गठन हुआ था और यह जो है मदन मोहन मालवीय, इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्र के प्रयासों से इसका जो गठन है वो वर्ष 1918 में इसका गठन किया गया था uttar pradesh किसान सभा का। एक जिला एक खेल ओडीओएस योजना के तहत कौन सही सुमेलित नहीं है? जैसा कि हम लोग पूर्व में पढ़ चुके हैं, uttar pradesh सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना जो है वह वर्ष 2018 में शुरू की थी और उसी के पैटर्न पर जो है एक जिला एक खेल योजना जो है वह uttar pradesh सरकार ने शुरू की है। उसके संदर्भ में यहाँ पे एक प्रश्न बना है, इसमें आपको बताना है कौन सही सुमेलित नहीं है। कुश्ती Varanasi, hockey Lucknow, badminton Ayodhya, table tennis Agra.
कुश्ती जो है यह वाराणसी संबंधित है, हॉकी आपका लखनऊ संबंधित है, टेबल टेनिस यह आगरा का है, बैडमिंटन जो है यह अयोध्या का नहीं है, बैडमिंटन यह अलीगढ़ और गौतम बुद्ध जिले का है। अलीगढ़ और गौतम बुद्ध जिले का जो खेल है वो आपका बैडमिंटन है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, टिहरी जल विद्युत परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। टिहरी जल विद्युत परियोजना यह uttar pradesh और उत्तराखंड की संयुक्त परियोजना है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। टिहरी जल विद्युत परियोजना यह गंगा की सहायक भागीरथी नदी पर स्थित है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। प्रयागराज में राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का नाम किसके नाम पर रखा गया है? अब्दुल कलाम, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दीनदयाल उपाध्याय या महेंद्र सिंह। प्रयागराज में राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का जो नामकरण किया गया है वो हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर जो है यह विश्वविद्यालय होगा। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। uttar pradesh में अवनलिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित जिला कौन सा है? इटावा, मेरठ, गोरखपुर या फर्रुखाबाद? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, इटावा में जो है अपरदन सर्वाधिक होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। uttar pradesh के किस हिस्से में कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है? पूर्वी uttar pradesh, बुंदेलखंड क्षेत्र, मध्य uttar pradesh या पश्चिमी uttar pradesh? तो सर्वाधिक जो कृषि श्रम उत्पादकता है वो आपका uttar pradesh में, वो पश्चिमी uttar pradesh में है। यहाँ पर खेतीबाड़ी काफ़ी ज़्यादा होती है, अच्छी मेहनत करते हैं लोग और काफ़ी विकसित एरिया है कृषि के मामले में पश्चिमी uttar pradesh हमारा। और यही जो है कृषि श्रम उत्पादकता भी यहाँ पर सर्वाधिक है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सही सुमिलित नहीं है। गोविंद बल्लभ पंत सागर सोनभद्र, सुरहा ताल बलिया, रामगढ़ ताल कुशीनगर, औंधी ताल वाराणसी। गो, गोविंद बल्लभ पंत सागर ये आपके सोनभद्र में स्थित है, सुरहा ताल आपके बगिया बलिया में स्थित है, औंधी ताल ये आपके वाराणसी में स्थित है, रामगढ़ ताल जो है ये कुशीनगर में नहीं है बल्कि गोरखपुर में स्थित है, गोरखपुर में स्थित है रामगढ़ ताल। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। uttar pradesh राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया था? 2003, 2004, 2005 या 2006? वर्ष 2005 में जो है uttar pradesh राज्य सूचना आयोग का गठन किया गया था। इसका जो ऑप्शन सी है आपका सही है।
भारत का पहला वैदिक थीम पार्क वेदवन uttar pradesh के किस शहर में खोला गया? नोएडा, लखनऊ, गोरखपुर या मेरठ? वेदों और पुराणों को विस्तार से जो है इसमें बताया गया है। वेदवन जो भारत का पहला वैदिक थीम पार्क है, इसे नोएडा में स्थापित किया गया है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। भारत का पहला वैदिक थीम पार्क जिसका नाम वेदवन है, यह आपके नोएडा में, में जो है खोला गया है। किस घराने को ख्याल गायिका का जन्मदाता माना जाता है? ग्वालियर घराना, किराना घराना, बनारस घराना या इनमें से कोई नहीं? इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए ग्वालियर घराना को जो है ख्याल गायिका का जन्मदाता माना जाता है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। यहाँ पर एक तरफ जीव विहार, पक्षी विहार दिया है, वन्यजीव विहार और पक्षी विहार दिया, दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। आपको सही सुमिलित करना है। कतर्निया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य यह आपके बहराइच में स्थित है। सोहागी बरवा वन्यजीव विहार यह आपके महाराजगंज जिले में स्थित है। समान पक्षी विहार यह आपके मैनपुरी में स्थित है और सूर सरोवर पक्षी विहार आपके आगरे में स्थित है। इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। कतर्निया घाट वन्यजीव विहार ये आपके बहराइच में, सोहागी बरवा वन्यजीव विहार ये आपके महाराजगंज में, समान पक्षी विहार ये आपके मैनपुरी में, मैनपुरी में और सूर सरोवर पक्षी विहार आपके आगरे में स्थित है। सहरिया जनजाति uttar pradesh के किस जिले में पाई जाती है? महाराजगंज, ललितपुर, वाराणसी या सीतापुर? तो सहरिया जनजाति जो पाई जाती है uttar pradesh के ललितपुर जिले में पाई जाती है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। uttar pradesh का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? N H nine, N H nineteen, N H fifty six या एन एच ट्वेंटी सेवन? तो uttar pradesh का वर्तमान में जो है सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग आपका एन एच नाइनटीन है। इसका जो ऑप्शन बी है वो सही है। इसका पूर्व नाम जो है वह एन एच टू था और वर्तमान में जो इसका नाम आपका एन एच नाइनटीन है और यह जो है uttar pradesh का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। गंगा नदी uttar pradesh के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? मेरठ, बुलंदशहर, मथुरा या बिजनौर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, गंगा नदी जो है सर्वप्रथम uttar pradesh में, uttar pradesh के बिजनौर में प्रवेश करती है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। uttar pradesh का पहला वन ग्राम वेलहथी ग्राम जो है ये किस जिले में स्थित है? सोनभद्र, मिर्जापुर, वाराणसी या सीतापुर? तो uttar pradesh का पहला वन ग्राम जिसका नाम वेलहथी है यह सोनभद्र में स्थित एक गांव है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है।
नैमिषारण्य तीर्थ स्थल किस जिले में स्थित है? सीतापुर, बाराबंकी, हरदोई या लखनऊ? तो जैसा कि काफ़ी फेमस आपका नैमिषारण्य तीर्थ स्थल है, यह आपके सीतापुर जिले में स्थित है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। भारतीय रेलवे ने कहाँ से कहाँ तक के लिए Bharat Gaurav deluxe AC tourist train शुरू की है? दिल्ली, वाराणसी से दिल्ली, वाराणसी से अयोध्या, अयोध्या से जनकपुर, चेन्नई से Janakpur. Bharat Gaurav deluxe AC tourist train जो है यह पर्यटन करा रही है आपके अयोध्या से जनकपुर के लिए। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। भगवान राम से संबंधित जो पर्यटन क्षेत्र हैं उनको, उनके लिए भारतीय रेलवे ने Bharat Gaurav deluxe AC tourist train शुरू की है और ये आपके अयोध्या से जनकपुर तक की जो है पर्यटन कराएगी। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। किस मुगल शासक ने बनारस के संस्कृत और हिंदी के महान विद्वान कवींद्र आचार्य सरस्वती को राजकीय संरक्षण प्रदान किया था? हुमायूं, जहांगीर, अकबर या शाहजहां? तो यह जो संरक्षण दिए थे कवींद्र आचार्य सरस्वती को, वह शाहजहां ने दिया था। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। uttar pradesh ने अपनी पहली खेल नीति 2023 कब जारी की है? 5 मार्च 2023, 16 मार्च 2023, 10 मार्च 2023 या 17 मार्च 2023। कभी-कभी इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट होते हैं, हाल ही में जो चीज़ें घटित होती हैं और इंपॉर्टेंट डेटा होता है, तो उसकी एग्जैक्ट डेट भी पूछी जा सकती है। तो यह जो है uttar pradesh ने अपनी पहली खेल नीति जो शुरू की है, जारी की है, वो 10 मार्च 2023 को जारी की है। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा जोड़ा गलत है। टेराकोटा गोरखपुर, लकड़ी खिलौना वाराणसी, चीनी मिट्टी के बर्तन चिन्हट, कांच का सामान सहारनपुर। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, कांच का जो सामान है ये सहारनपुर का फेमस नहीं है, बल्कि ये फिरोजाबाद में फेमस है। और बाकी टेराकोटा जो है ये गोरखपुर में काफ़ी फेमस है। लकड़ी खिलौने के लिए जो है यह वाराणसी फेमस है। चीनी मिट्टी के बर्तन के लिए आपका चिन्हट फेमस है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। यहाँ पर चार जिले दिए गए, इसमें आपको बताना है किस जिले का मुख्यालय आपका खलीलाबाद में है। तो खलीलाबाद जो मुख्यालय है ये संत कबीर नगर का है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। uttar pradesh के किस नवपाषाणिक पुरा स्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? बेलन नदी घाटी, गंगा नदी घाटी, लोहदा नाला क्षेत्र या कोल्डियावा। धान की खेती के साक्ष्य जो मिले वो आपके कोल्डियावा से प्राप्त हुए हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। uttar pradesh के कोल्डियावा से जो है नवपाषाणिक पुरा स्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं।
एक महीने तक काशी तमिल संगमम का आयोजन कहाँ किया गया था? प्रयागराज, मदुरई, वाराणसी या अयोध्या? काशी तमिल संगमम का जो आयोजन है यह वाराणसी में किया गया था और यह टोटल लगभग एक महीने तक चला था और इसका जो उद्घाटन है वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था वाराणसी में। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। हाल ही में uttar pradesh सरकार ने राज्य के कितने जिलों को सेफ सिटी बनाने की मंजूरी प्रदान की है? दस, पंद्रह, अठारह, तेईस। तो सेफ सिटी बनाने जो मंजूरी मिली है वो टोटल अट्ठारह जिलों को मिलाने, अठारह जिलों जो है सेफ सिटी बनाने की मंजूरी दी है uttar pradesh सरकार ने। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। वर्तमान में भारत की जीडीपी में uttar pradesh का योगदान कितना है? पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट या आठ परसेंट? वर्तमान में जो है uttar pradesh की जीडीपी भारत की जीडीपी में जो भाग पूछा जा रहा है वो आपका टोटल आठ परसेंट है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। भारत के जीडीपी में uttar pradesh जो योगदान वो आपका आठ परसेंट का है। देश का पहला कैनाइन सेंटर कहाँ बनाया जाएगा? बरेली, हरदोई, कानपुर या लखनऊ? कुत्तों के व्यवहार संबंधित बीमारियों पर अध्ययन करने के लिए देश का पहला जो कैनाइन सेंटर बनाया जाएगा वो आपका बरेली में बनाया जाएगा। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? लखनऊ, मथुरा, अयोध्या या बरेली? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी मथुरा में स्थित है पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही स्मार्ट सिटी योजना के तहत uttar pradesh के कितने शहर शामिल किए गए हैं? नौ, दस, बारह या पंद्रह? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी दस। केंद्र सरकार द्वारा जो स्मार्ट सिटी योजना चलाई जा रही है इसमें जो है uttar pradesh के टोटल दस शहरों को शामिल किया गया है। यह जो शहर है आपके वो आपके आगरा है, अलीगढ़ है, प्रयागराज, बरेली, झांसी, कानपुर, uttar pradesh राजधानी लखनऊ, मुरादाबाद, सहारनपुर और आपका वाराणसी। टोटल दस शहर चुने गए हैं केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही स्मार्ट सिटी योजना के तहत। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। 2011 की जनगणना के अनुसार uttar pradesh का शिशु लिंगानुपात कितना है? आठ सौ अट्ठानवे, नौ सौ दो, नौ सौ पंद्रह या नौ सौ सत्ताईस? तो uttar pradesh का शिशु लिंगानुपात है जनगणना 2011 के अनुसार वह आपका नौ सौ दो है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है।
केन बेतवा लिंक परियोजना किन दो राज्यों से संबंधित है? uttar pradesh छत्तीसगढ़, uttar pradesh बिहार, uttar pradesh मध्य प्रदेश या uttar pradesh हिमाचल प्रदेश। तो केन बेतवा लिंक परियोजना जो संबंधित है ये आपके uttar pradesh और मध्य प्रदेश के मध्य यह है। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। इसमें जो है uttar pradesh के झांसी, बांदा, ललितपुर और महोबा, यह जिले जो है यह केन बेतवा लिंक परियोजना से लाभान्वित होंगे। वहीं पर मध्य प्रदेश का आपका टीकमगढ़ है, टीकमगढ़, पन्ना और छतरपुर, ये तीन जिले जो है वो आपके लाभान्वित होंगे, यह मध्य प्रदेश के। और uttar pradesh के झांसी, बांदा, ललितपुर और महोबा जो है इससे लाभान्वित होंगे केन बेतवा लिंक परियोजना से। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। वाराणसी को इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड समारोह में कितने श्रेणियों में पुरस्कार मिले हैं? चार, दो, पाँच, एक। वाराणसी जो है इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड समारोह में टोटल चार श्रेणियों में पुरस्कार मिला है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। यह जो पुरस्कार यह शहरी और आवास मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है, द्वारा दिया गया है। इसमें जो है Covid innovation award, smart city leadership awards, city awards और जल संरक्षण अवार्ड, टोटल जो है चार श्रेणियों में पुरस्कार जीता है वाराणसी ने। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। uttar pradesh family ID card में कुल कितने अंक हैं? हाल ही में uttar pradesh सरकार ने जो है प्रत्येक परिवार के लिए एक आईडी जारी की है और इसमें टोटल बारह अंक जो है हैं। इसका जो ऑप्शन ई, ऑप्शन सी है वो आपका सही है। सरकार को परिवार की सारी जानकारी जुटाने में जो है इससे मदद मिलेगी और इसीलिए फैमिली आईडी जो है वह राज्य सरकार ने शुरू की है। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। uttar pradesh किस देश के साथ सीमा साझा करता है? चीन, पाकिस्तान, भूटान या नेपाल? तो uttar pradesh जो सीमा साझा होती है आपके नेपाल से होती है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। चंबल नदी किन राज्यों से होकर बहती है? चंबल नदी का जो उद्गम है वह मध्य प्रदेश से होता है, मध्य प्रदेश से होता है और यह तीन राज्यों से होकर बहती है। एक आपका uttar pradesh है, दूसरा आपका मध्य प्रदेश है और तीसरा आपका राजस्थान है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। uttar pradesh, मध्य प्रदेश और राजस्थान से होकर बहती है चंबल नदी और यह जो है यह यमुना की सहायक नदी है। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। और इसकी कुछ सहायक नदियां हैं चंबल की, जैसे बनास है आपकी, क्षिप्रा है, ब्राह्मणी है, ये सभी नदियां जो है यह चंबल नदी की सहायक नदी है। देश का पहला रोपवे ट्रांसपोर्ट uttar pradesh के किस शहर में शुरू किया गया है? लखनऊ, वाराणसी, आगरा या प्रयागराज?
तो भारत का पहला जो रोपवे ट्रांसपोर्ट शुरू किया गया है वह प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में शुरू किया गया है, अर्थात आपके वाराणसी में। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। रोपवे ट्रांसपोर्ट को आप लोग देखे होंगे, जो विशेष रूप से अक्सर पर्वतीय क्षेत्रों में एक ट्रॉली के रूप में जो है यहाँ से यहाँ जाने के लिए इस प्रकार से बनाया जाता है पर्वतीय क्षेत्रों में, लेकिन इसका प्रयोग uttar pradesh के वाराणसी में भी शुरू हो गया है। रोपवे ट्रांसपोर्ट, इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। uttar pradesh में किस जनजाति के लोग दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं? थारू, सहारिया, कोल या भील? दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं आपके थारू जनजाति के लोग। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। सुहाग नगरी कई बार परीक्षा में पूछा गया है, इसे फिरोजाबाद को कहा जाता है। यहाँ पर चूड़ियों का काफ़ी कारोबार होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। फिरोजाबाद को जो है सुहाग नगरी के नाम से भी जाना जाता है। आपको बताना है कि uttar pradesh में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है और सबसे न्यूनतम वर्षा कहाँ पर होती है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। uttar pradesh में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो आपके गोरखपुर में होती है और न्यूनतम जो बारिश होती है वो आपकी मथुरा में होती है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। uttar pradesh संदर्भ में कौन सही सुमेलित है आपको पहचानना है। राजकीय पेड़ अशोक, राजकीय पुष्पलाश, राजकीय पशु बाघ, राजकीय पक्षी सारस क्रेन। यहाँ पर आपको पहचानना कौन सही सुमेलित नहीं है। uttar pradesh का राजकीय पेड़ आपका अशोक यह सही है, राजकीय पुष्प आपका पलाश यह सही है, राजकीय पक्षी सारस या क्रेन है यह भी आपका सही है। परंतु राजकीय पशु जो है बाघ नहीं है, यह आपका बारह सिंहा है। बारह सिंहा जो है ये आपका राजकीय पशु है uttar pradesh का। बाकी राजकीय राजकीय पेड़ आपका अशोक है, पुष्प आपका पलाश है, पशु आपका बारह सिंहा और पक्षी आपका सारस क्रेन है। uttar pradesh का राजकीय चिन्ह कब स्वीकार किया गया है? 1921, 1938, 1950 या 1956? वर्ष 1938 में uttar pradesh का राजकीय चिन्ह जो है स्वीकार किया गया है और इस राजकीय चिन्ह में एक वृत्त है, एक वृत्त है जिसमें तीर और धनुष है और दो मछलियां हैं। इसे जो है ये आपका uttar pradesh राजकीय चिन्ह है, इसे वर्ष 1938 में स्वीकार किया गया था। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क किस जिले में स्थित है? हरदोई, कानपुर, आगरा या उन्नाव? तो लेदर टेक्नोलॉजी पार्क जो है यह बंथर एक जगह है, यह आपके उन्नाव में है, वहाँ पर स्थित है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। शारदा नहर का निर्माण कब हुआ था? 1920, 1928, 1935 या 1940? uttar pradesh की सबसे बड़ी नहर जो आपकी शारदा नहर है और इसका जो निर्माण शुरू हुआ था वो वर्ष 1920 से शुरू हुआ था और वर्ष 1928 में जाकर यह कंप्लीट हुआ था। तो इसका जो निर्माण कंप्लीट हुआ था आपका 1928 में हुआ था और यह uttar pradesh सबसे बड़ी नहर है आपकी शारदा नहर है।
काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी? पुरुषोत्तम दास टंडन, शिव प्रसाद गुप्त, राजा महेंद्र प्रताप, स्वामी सहजानंद सरस्वती। काशी विद्यापीठ जो वाराणसी में स्थित है, इसकी जो स्थापना है शिव प्रसाद गुप्त ने की थी वर्ष 1921 में। वर्ष 1921 में यह आपके वाराणसी में स्थित है। शिव प्रसाद गुप्त ने काशी विद्यापीठ की स्थापना की थी। राज्य का प्रथम वन्यजीव विहार जो चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार है, इसे कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ बयासी। uttar pradesh का पहला जो वन्यजीव विहार है वो आपका चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार है और यह आपके चंदौली जिले में स्थित है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। uttar pradesh में रेलवे कोच कहाँ बनाए जाते हैं? रायबरेली, वाराणसी, प्रयागराज या गोरखपुर? तो uttar pradesh में जो रेलवे कोच बनाए जाते हैं ये आपके रायबरेली बनाए जाते हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। uttar pradesh की सबसे पुरानी तापी परियोजना हरदुआगंज तापी परियोजना है। यह किस जिले में स्थित है? प्रयागराज, झांसी, मेरठ या अलीगढ़? तो uttar pradesh में सबसे पुरानी तापी परियोजना या आपका हरदुआगंज तापी परियोजना है, यह आपके अलीगढ़ में स्थित है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। uttar pradesh में अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए आरक्षित लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? सत्रह, पच्चीस, अट्ठाईस या पैंतीस? तो uttar pradesh में लोकसभा की जो टोटल सीट वो आपका अस्सी है, जिनमें अनुसूचित जनजातियों के लिए जो आरक्षित सीट वो आपकी सत्रह है। इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है। गांधी शांति पुरस्कार 2021 गीता प्रेस गोरखपुर को प्रदान किया गया है। आपको बताना है गीता प्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1915, 1920, 1923 या 1925? गांधी शांति पुरस्कार 2021 गीता प्रेस गोरखपुर को प्रदान किया गया है और गीता प्रेस की जो स्थापना है वह सौ वर्ष पूर्व अर्थात वर्ष 1923 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके जो है शताब्दी समारोह के शताब्दी वर्ष के, के समय जो है इसे गांधी शांति पुरस्कार 2021 प्रदान किया जा रहा है, अर्थात इसके जो है 100 साल पूरे हो गए हैं। और जैसा कि हम लोग जानते हैं यह, यह रामचरितमानस है, गीता है, इन सभी का जो है यह इन सभी का जो है प्रकाशन करते हैं गीता प्रेस गोरखपुर। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही होगा। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।